भाई Palak तो हम सबको पसंद है और हमें मूंग की दाल भी बहुत कंफर्ट फूड लगता है, स्पेशली जब हम उसको चावल के साथ खाएं। पर क्या हो अगर हम Palak को मूंग की दाल के साथ मिक्स करके एक बहुत ही बढ़िया तड़के वाली दाल बना दें तो बिल्कुल मज़ा ही आ जाए और ये हमारा कंफर्ट फूड भी होगा। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले Palak ले लिया है। छोटे-छोटे पत्ते वाला Palak ले तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा। वैसे आप कोई भी Palak ले सकते हैं। इसकी हम डंडियाँ अलग कर देंगे और पत्तों को इस तरह से बारीक-बारीक चॉप कर लेंगे। और बस ऐसे ही अपना सारा Palak फटाफट से चॉप कर लिया है मैंने। तो अब मैंने यहाँ पर एक भगोना लिया है जिसमें मैंने बहुत सारा पानी भरा है और इस Palak को मैं ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ इस पानी में। और इसको बिल्कुल अच्छे से हम वॉश कर लेंगे कि Palak में जितनी भी मिट्टी होती है ना वो नीचे सेटल डाउन हो जाए और जो Palak के पत्ते हैं वो बिल्कुल पानी के ऊपर तैरने स्टार्ट हो जाए। और जब हम इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे ना तो इस तरह से हमें इसको उठाना है। तो इसके लिए क्या करना है ना कि Palak को हम 4 से 5 बार वॉश करेंगे और जब Palak ऊपर आ जाए उसको 30 सेकंड के लिए छोड़ देंगे और फिर Palak को इस तरह से हम छलनी में निकाल लेंगे कि हमारे जो पानी है उसके बिल्कुल एंड पे आप उंगली लगाकर चेक करेंगे तो उसमें मिट्टी नहीं रहनी चाहिए।
तो इस
वाली दाल को बनाने के लिए जो हमें सेकंड इंग्रेडिएंट चाहिए वो है मूंग की छिलके वाली दाल। कुछ लोग इसमें बिना छिलके वाली मूंग की भी दाल इस्तेमाल करते हैं, पर अगर आप छिलके वाली दाल लेंगे ना तो देखिएगा इसके स्वाद में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क आएगा और आपको ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty भी लगेगी। तो मैंने इस दाल को बिल्कुल अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं इसको ट्रांसफ़र कर दूंगी कुकर में। और साथ ही में हमने जो Palak को वॉश करा था वो वाला Palak भी हम कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको अब हम रख देंगे गैस पर।
और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी। तो पानी हमें इतना ऐड करना है कि वो थोड़ा सा Palak के ऊपर आ जाए। पानी हम ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि पानी को हम बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी और नमक। तो ये प्रोसीजर सेम ऐसा ही प्रोसीजर है जैसे कि हम कोई भी दाल बनाते हैं, बस हमने इसमें एक चीज़ एक्स्ट्रा ऐड करी है वो है Palak. Palak आप चाहे तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं, पर अगर आप ऐसे ही पहले ऐड कर देंगे ना Palak तो ये दाल बनके बहुत ही ज़्यादा tasty तैयार होगी। तो अब मैंने इसमें ढक्कन लगा दिया है कुकर में और हम 4 विसल आने तक का इंतज़ार करेंगे। तो अब हम यहाँ पर जीरा राइस बना रहे हैं जिसके लिए मैंने एक भगोने में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल ऐड किया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तेज़ पत्ता और साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ा सा जीरा। जब हल्का सा जीरे का कलर चेंज हो जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और पानी में बॉईल आने देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, बट वो बिल्कुल ऑप्शनल है। ऐसे भी ये जीरा राइस बनके बहुत अच्छे तैयार होते हैं। और जैसे ही हल्का सा पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो जाए ना तो हम इसमें ऐड कर देंगे चावल, जिसको मैंने आधा घंटा पहले ही भिगो कर रखा हुआ था। तो इतना अब हम चावल को कुक होने देते हैं। तो मैंने यहाँ पर 2 टमाटर लिए हैं, 2 हरी मिर्च ली है और मैंने यहाँ पर एक बड़ी प्याज ली थी जिसको मैंने बिल्कुल अच्छे से ना बारीक बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही में मैंने ये 7 से 8 कलियां लहसुन की भी ली थी, उनको भी मैंने पहले से ही बारीक बारीक चॉप करके रख लिया है।
और अब मैंने यहाँ पर एक छोटा सा अदरक का पीस लिया है जिसको मैं लंबा लंबा कट कर रही हूँ। साथ ही में मैंने ये टमाटर लिए हैं जिसको मैं थोड़ा मोटा कट कर रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर इन टमाटर को पीसने वाली हूँ। और साथ ही में मैंने ये दो हरी मिर्च ली है जिसको भी मैं मोटा ही कट कर रही हूँ क्योंकि ये भी मैं टमाटर के साथ ही पीसूंगी। तो अब हम क्या करेंगे ना कि इन टमाटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे ये ग्राइंडिंग जार में और फटाफट से इसकी हम टमाटर की प्योरी बना के तैयार कर लेते हैं।
तो जैसे कि
हमारे कुकर में चार सीटी आ गई थी, तो अब हम दाल को देख लेते हैं। तो देखिए हमारी दाल बिल्कुल परफेक्ट है, इसमें और पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जैसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए दाल की सेम वैसी ही कंसिस्टेंसी है। तो अब हम इसमें छौंक लगा लेते हैं, जिसके लिए मैंने सबसे पहले Kadhai में ऑयल ऐड किया है, थोड़ा सा हींग ऐड कर देंगे, एक तेज पत्ता ऐड करेंगे और लहसुन ऐड कर देंगे। हल्का सा भून लेंगे कि इसमें हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए। फिर हम इसमें चॉप करे हुए प्याज और अदरक के लच्छे ऐड कर देंगे। इनको भी हम बिल्कुल अच्छे से ना भून लेंगे। और मैं यहाँ पर एक चीज़ भूल गई थी पहले ऐड करना, और वो है जीरा। तो साइड में मैंने थोड़ा सा ना गैप बना लिया था प्याज का और इस ऑयल में मैंने ये जीरा ऐड कर दिया है। तब तक मैं इसको नहीं छेड़ूंगी जब तक कि जीरा बिल्कुल अच्छे से भुन जाए। तो मेरा जीरा बिल्कुल अच्छे से भुन चुका था, तो मैंने इसको दोबारा से ना टॉस करना स्टार्ट कर दिया था। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर की प्योरी, जिसमें हमने हरी मिर्च ऑलरेडी ऐड करी हुई है। और अब हम इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि इसकी लिक्विड कंसिस्टेंसी थोड़ी सी कम हो जाए और जो तेल है वो बिल्कुल मसाले से छूटना स्टार्ट हो जाए, बिल्कुल इस तरह से। तो ऑयल अब बिल्कुल अच्छे से सेपरेट हो चुका है, इसका मतलब मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे क्योंकि हल्दी हमने दाल में भी ऐड करी हुई है। थोड़ा सा भुने जीरे का पाउडर भी ऐड करेंगे और इसको दोबारा से मिक्स कर लेंगे कि ये मसाले भी हल्के से भून जाए। ज़्यादा नहीं भूनेंगे वरना मसाले जल सकते हैं। सिर्फ हम इसको टेन टू फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए ही हल्का सा बस टॉस करना है। तो हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें दाल ऐड कर देंगे और इसको अब हम बिल्कुल बढ़िया से ना मिक्स दे देंगे और फिर हम इसको थोड़ा सा ना कुक होने देंगे कि मसाला जो है बिल्कुल अच्छे से हमारी दाल में मिक्स हो जाए। तो देखिए करीब तीस सेकंड के लिए मैंने बस इसको लो फ्लेम पर कुक किया था और अब हमारी दाल बिल्कुल बढ़िया से बनके तैयार हो चुकी है। पर अभी ये हल्की सी इनकम्प्लीट है। वैसे आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, पर हम इसमें लगाएंगे एक बिल्कुल बढ़िया सा तड़का। तो इसके लिए मैंने लिया है एक पैन और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ देसी घी। मैं यहाँ पर दो चम्मच देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसी में मैं ऐड कर रही हूँ दो सूखी हुई लाल मिर्च और साथ ही में कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे कि हमारी दाल में बहुत ज़्यादा अच्छा सा ना कलर आ जाए। इसको हल्का सा भून लेंगे कि जो हमारी लाल मिर्च है दोनों वो बिल्कुल अच्छे से ना भून जाए और कलर छोड़ना स्टार्ट कर दे। इसी के साथ में हम इसमें बारीक कटा हुआ अदरक भी ऐड कर देंगे और दो हरी मिर्च भी ऐड करेंगे, जिसको मैंने बीच में से चीरा लगाया हुआ है।
और जब ये छोक तैयार हो जाए तो हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे डायरेक्ट दाल के ऊपर। और हल्का सा दाल के ऊपर जब ऐड करेंगे ना तो इस तरह से हल्का सा मिक्स कर देंगे। तड़के की खुशबू इस दाल में ही बनी रहे तो इसके लिए हम इसको लिड से कवर करके रख देंगे करीब एक मिनट के लिए। और जब हम इसको खोलेंगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
ये तो बिल्कुल मैंडेटरी है क्योंकि इससे दाल में बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्वाद आ जाता है। तो देखिए हमारी पालक मूंग की दाल बनके तैयार हो चुकी है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है।
और साथ ही में ये हेल्दी भी है और ये अपने आप लंच में भी बना सकते हैं और डिनर में भी बना सकते हैं।
इसको अगर आप चावल के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा tasty लगेगी और रोटी के साथ तो ये और भी ज़्यादा tasty लगती है। तो मैंने इसको चावल के साथ सर्व किया है। साथ ही में हम थोड़ा सा सैलेड ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे प्याज, हरी मिर्च और धनिया का सैलेड लिया है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।